हिजबुला के मुख्या को मार कर अब इसराइली सेना लेबनान में घुश चुकी है हाला कि इसराइली सेना के प्रमुक हरजी हलेवी ने कहा कि ये एक सीमित आपरेशन होगा जो बॉर्डर एरिया से हिजबुला को ब्लू लाइन से पीछे खदेडने के लिए किया जा रहा है ताकि इसराइली सेटलर्स को वापिस उनके घरों में बसाया जा सके लेकिन आईडियफ के लेबनान में पैर रखते ही इरान समर्थित प्रतिरोध की धूरी जिसे एकसेस ओफ रेजिस्टेंस के नाम से भी जाना जाता है पूरी तरह से तिल मिला गई है एक तरफ हिजबुला ने ताबर तोड रॉकेटों की बरसात कर दी है वहीं दूसरी तरफ यमन का हूती अब हत्ते से उखड़ चुका है होदेदा एरपोर्ट पर इसराइली एरस्ट्राइक का शायद उसके उपर कोई फरक नहीं पड़ा क्योंकि जिस दिन उसके उपर ये हमला हुआ उसके थोड़ी ही देर बाद उसने अमेरिका की नाग कहे जाने वाले MQ-9 Reaper ड्रोन को साधा प्रांथ के उपर मार गिराया आपको यहाँ यह भी बता दे कि अमेरिका का ग्यारवा ड्रोन है जिसे हूती लड़ाकों ने मार गिराया है और अब हूती ने ये दावा किया है कि यमन की एरोस्पेस यूनिट ने गाजा पट्टी में तेल अविव शासंद के चल रहे अत्याचारों और पूरे लिबनान में उसके हमलों के प्रतिशोध में इसराइल के कबजे वाले इलाकों में रणनितिक शेत्र के खिलाफ दो ऑपरेशन्स को अंजाम दिया गया है दरसल हूती के अनुसार यमन के शशस्तर बलो ने घरेलू और लंबी दूरी के याफा कामीकेज ड्रोन का उप्योग करके तटिये शहर टेल अविव के पास एक महतवपून लक्ष पर हमला किया इसके साथ ही उन्होंने चार घरेलू स्तर पर विक्सेद समद फोर लड़ाकू ड्रोन्स के साथ कबजे वाले इलाके के सबसे दक्षनी हिस्से में इलट बंदरगा पर मिलिटरी एरिया पर भी हमला किया फूती प्रवक्ता ब्रिगेडिया जनरल याया सारी ने बयान जारी कर कहा कि किये गए दोनों आपरेशन्स सफल रहे हैं इलाद है आध़ाफ़ुमा बिनजाह। इस हमले से एक दिन पहले 28 सितंबर को हूती ने तैल अविव पर इसी मिसाइल और एशकेलोन में एक प्रमुक्सेन ने टार्गेट पर याफा ड्रोन से हमला किया था। आपको बताने की हूती को जंग लड़ने का एक अच्छा खास आनुभव है क्योंकि हूतीयों ने सौधी अरब और अन्य राज्यों द्वारा समर्थित सरकार के खिलाफ यमन में एक लंबा युध लड़ा है और वो उसमें सफल भी हुए हैं। इस प्रकार उनके पास उन्नत हत्यार वाले देशों के खिलाफ लड़ने का एक अच्छा खास आनुभव है। पिशले एक साल के दोरान हूती ने बिना किसी खौफ के लाल सागर में ता बड़तोड हमले किये। उसने माने जिक जहाजों और अमेरिकी नौसेना के साथ साथ यूएस सेंटरल कमांड सहित नौसेनाओं का सामना भी किया है। हूती ने इसराइल पर हमला किया और कई अमेरिकी रीपर ड्रोन्स को भी मार गिराया। और देखा जाए तो हूती की ताकत में लगातार बड़हुत्री ही हो रही है। जिसकी वज़ा से इस बात में कोई दोराय नहीं कि इसराइल के लिए हूतियों पे पार पापाना इतना आसान नहीं होगा। जा करेगि knife ए den दे टतना ओर वोज़ह। जोट कुप सまहा तो हूतिए EXT-nya nज वस्टान आसे झाल डिएक यज़द्श mo रहा का व हएं मैं हूतिंग्शक आसान आसान नहीं झाल झाल